सब्सक्राइब कीजिए बी न्यूज चैनल को और सबसे पहले ताजा खबर जानने के लिए इस बैल आइकन को भी दबाए नमस्कर मैं जेपी पाल आप देख रहे हैं बी न्यूज आज देवर्य में अत पिछड़ा वर्ग महासंग पार्टी ने आरक्षण को लेकर विशाल रैली निकाली जिसकी अध्यक्षता कर रहे राश अध्यक्ष अमरनात पाल और राश्ट प्रमुक रमासंकर चौवान देय पाल यह देखते हैं राश्ट अध्यक्ष अमानात पाल क्या कहते हैं अब और इनके नेथित में रैली निकाली जिसकी अध्यक्षता कर लेकर आयो पना तबसे इस देश में 27 विस्वर्यदी जो आरक्षण है उभी सिगा उसको तीन वर्गों में बाटरी की चर्चा कि यह आरक्षण तीन बर्गों में होना चाहिए ताकि इसे के असली हगदारों को इसका लाव मिल सके लेकिन यह सरकारे जो गुलबंद लोगों की सरकारे जैसे सपा हमारे उत्तर प्रदिश में यादों की गुलबंद पालिटी है और जब वो सरकार में आते हैं तो सारा और आरक्षण का लाव अपने भाईयों को देना चाहते हैं और देते हैं हम इसकी मुखालफत करते हैं और वही काम बहन मायावती करते हैं हम उनकी मुखालफत करते हैं कि वह दलित और गरीबों की बात करते हैं लेकिन जब उन सत्ता में आते हैं तो केवल अपने जाद के लोगों को देखती हैं और नीचे से लेकर उपर तक वह चमार भाईयों धुसिया और जाटों को अस्थापित करने का काम करती हैं यह समाज किने देख लिया है और इन पार्टियों ने सिद्ध कर दिया है अब अगर वही काम उनके जादबाद से हटके उनके जादबाद के सफाय के लिए हम लोगों ने सारी पिछली जात्यों भारते जंता पार्डी गोड़ दिया था इस आस्वे कि आएंगे तो यह नयाय करेंगे लेकिन अब तक ज पार्डी हम लोगों को बेवकूब बनाती है और हम लोग मजबूरी में बेवकूब बन जाते हैं लेकिन अब चारों समाज और सत्ता की मार खाने के बाद अब अधिपिश्रा बिल्कुर समझदार हो गया है आप किसी को भी सत्ता से चूत करने की ताकत अपने पास यह करा भाजबा और कांग्रेस साथ भी लगेगा क्यों कि अब अतिपिश्रों ने अपनी ताकत को पहचान लिया है और इनका दर्द इनको साल रहा है इसलिए हम लोग अब यह नारा देने जा रहे हैं और दिन दूर नहीं जब अतिपिश्रों का राज होने वाला इस देस में अभी हम चेताओं नहीं दे रहे हैं इसलिए कि सो में आधे हम हैं और लोग कहते हैं कि जिसकी जितनी संक्या वाली उसकी उतनी हिस्षेदारी तो आधा राजपाट और नौकर साही में आधा हक हमारा है और इसके लिए हम लोग संगर्स करेंगे अगर यह नहीं माने तो नि कितने हैं और यह चार मिलके अहिर्चमार बावन डागरा गला गोल बना के समको बैपू बनाने का काम कर रहे हैं